सभी दोस्तों को नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all D T H solution पर। ये भी बीस अट्ठाईस का कार्ड है, इसके अंदर पैनल पे ट्रिपल एट आया हुआ है, लेकिन सब कुछ ओके है। आप रिमोट चलाएंगे, रिमोट ओके है, पैनल के बटन चलाएंगे, पैनल के बटन ओके हैं। देखिए सिर्फ पैनल पे ट्रिपल एट आया हुआ है। इसके लिए आपको थोड़ा सा मैं गाइड कर दूं कि जिस तरफ ये बिंदी होती है, ये पहले कार्ड को निकाल दूं, जिधर बिंदी होती है और आईसी का नंबर सीधा सीधा पढ़ने में आता है, जैसे ये ali बिल्कुल सीधा सीधा पढ़ने में आ रहा है, तो इधर बैठता है एक नंबर पिन, ठीक है जी। बत्तीस पिन एक तरफ है, बत्तीस पिन इधर है, बत्तीस इधर है, बत्तीस इधर है, यानी बत्तीस बत्तीस चौंसठ और बत्तीस बत्तीस चौंसठ, टोटल एक सौ एक सौ अट्ठाईस, टोटल एक सौ अट्ठाईस पिन है। तो इस कार्ड के अंदर क्या होता है, उनसठ नंबर यानी उनसठ नंबर पिन से डाटा निकलता है। अक्सर देखा होगा बहुत से मैकेनिक क्या करते हैं, इधर से पिन गिनना शुरू कर देते हैं, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, ऐसा कुछ नहीं है। जो सीधा तरीका है काम करने का वो यही है, बत्तीस और बत्तीस चौंसठ, तो उनसठ नंबर, जो उनसठ नंबर पिन है, ये उनसठ नंबर पिन से डाटा निकलता है जो पैनल की डिस्प्ले को ऑपरेट करता है। और ये कहाँ पहुँचता है कभी आप चेक कर सकते हैं, वो आपका इस नंबर पिन पे पहुँचता है पैनल की पे, इस तरफ से ग्राउंड की तरफ से चार नंबर, और ये पैनल का है। कभी कभी आपने इसको देखा होगा, ये शॉर्ट निकलता है नए कार्ड में तो पैनल वर्क नहीं कर रहा होता, तो ये पैनल ऑपरेटिंग का है। और ये जो ग्राउंड के बराबर में ये I R का है, जिससे रिमोट वर्क करता है। तो दोस्तों ये है वो डाटा का पिन। तो इस कार्ड के अंदर क्या दिक्कत आई हुई है कि हमारा सारा कुछ ऑपरेट हो रहा है, लेकिन हमारे जो पैनल को डाटा जाता है, जो पैनल में आईसी लगी होती है ये वाली है, इस आईसी को डाटा नहीं मिल रहा है जिससे ये पैनल की डिस्प्ले को ऑपरेट करे। तो आज की वीडियो इसी के लिए है तो इसमें भी सभी वोल्टेज चेक कर लें। फॉल्ट तो इसमें मेन आईसी का है, लेकिन कोई नया व्यूअर जुड़े तो उसको दिखाने के लिए हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं और फिर इसमें आईसी बदल के इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। देखिए पैनल में ट्रिपल एट, टीवी की वायर अभी लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो मैं वोल्टेज चेक करा देता हूँ जल्दी जल्दी। ये अपना वही थ्री पॉइंट थ्री, ये अपना वन पॉइंट एट, ये स्टार्ट बेस। यहाँ पे एक चीज़ एक चीज़ मैं और बताता चलूँगा। अब एक दो जगह वोल्टेज बताना आपको एक्स्ट्रा करूँगा क्योंकि वहाँ से भी फॉल्ट आता है। यहाँ पे भी वन पॉइंट एट आएगी, ये भी देखते चलें अब। और साथ में इस वाले पीएफ पे भी वन पॉइंट एट आएगी और स्टार्ट बेस वाली रेजिस्टेंस तैंतीस ओम के ऊपर थ्री पॉइंट थ्री आएगी, क्योंकि यहीं से कनेक्शन यहाँ पहुँचता है। कभी कभी किसी कार्ड में क्या होता है, यहाँ तो वोल्टेज आ रही होती है लेकिन यहाँ पे नहीं पहुँच रही होती। तो यहाँ भी चेक कर लेते हैं, वन पॉइंट एट वाला और थ्री पॉइंट थ्री वाला। उसी तरह ये सभी फर्स्ट पीएफ पे थ्री पॉइंट थ्री, दूसरे पे ढाई के करीब, तीसरे पे डेढ़ के करीब, चौथे पे थ्री पॉइंट थ्री। तो ये सभी वोल्टेज ओके हैं। सिर्फ जो दिक्कत हमारी आ रही है, सिर्फ डाटा की प्रॉब्लम आ रही है कि पैनल में ट्रिपल एट है। तो इस आईसी को चेंज करेंगे। तो कैमरा मैं स्टैंड पे लगा देता हूँ और थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। तो ये सब बंद करके आईसी उतारते हैं इसकी। दोस्तों आप लोगों की ख्वाहिश है कि मैं व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाऊं, टेलीग्राम पे ग्रुप बनाऊं। तो दोस्तों ऐसा मैं इसलिए नहीं कर पा रहा हूं कि जब दिन के अंदर जब मैं वर्क शॉप में वर्किंग पे होता हूं तो हर थोड़ी थोड़ी देर में व्हाट्सएप पे मैसेज पे नोटिफिकेशन आता है, तो थोड़ा डिस्टर्बेंस सा होता है। और जब ग्रुप बन जाएगा तो उसमें फिर नोटिफिकेशन आता ही रहेगा। इस वजह से मैं नहीं बना रहा हूँ। थोड़ा बिजी शेड्यूल चल रहा है अभी कि मुझे दिन में काम भी निकालना है, आपको डेली वीडियो भी देना है और आपके फ़ोन आएंगे तो फ़ोन भी सुनना है और जो भी फॉल्ट बताने वाली बात है वो भी सब हैंडल करना है। तो व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप के लिए सॉरी। तो दोस्तों ये आईसी मैंने उतार लिया है और अब इसमें जो आईसी लगाएंगे इस कार्ड के अंदर आईसी लगी हुई है, इस आईसी को इसमें लगाएंगे। तो इस आईसी को उतार लेते हैं। बड़े ध्यान से आईसी उतारे। देखिए अभी चिमटी फिसल गई थी, तो कभी कभी आईसी की पिनों पे लग जाती है, पिनें बैंड हो जाती हैं सभी, तो आप थोड़ा ध्यान से करें। ये आईसी उतर चुकी है, ये यहाँ रख देते हैं। और जो इस कार्ड से उतरी है वो ये वाली है। तो ये वाली जो आईसी हमने उतारी थी इस पर ट्रिपल एट लिख देते हैं यादगारी के लिए। तो आईसी के प्रिंट साफ करेंगे जल्दी से, देख लें कोई शॉर्टिंग ना रहे। अगर कोई शॉर्टिंग रह जाती है तो बिना आईसी दोबारा उतारे वो शॉर्टिंग नहीं निकल सकती। तो आईसी की पिनें साफ कर लें और ऐसे रख के अंगूठे से दबा लें, पिन उठी होंगी तो वो बैठ जाएंगी। और बड़े ही ध्यान से इस आईसी को बिठाएं। सभी पिनें जब आपस में बिल्कुल एकदम ओके बैठ जाएं तभी इस पर सोल्डर लगाएं। जब आईसी की पिनें बिल्कुल बैठ जाएं तो इस तरीके से दबा लें और हल्का सा पेस्ट लगा लें और थोड़ा थोड़ा सोल्डर लगा लें चारों तरफ, जिससे कि आईसी रुक जाए। और अब आईसी रुक जाए तो फिर से दबाने की भी ज़रूरत नहीं है। पेस्ट लगाएं और हल्का सा सोल्डर लें, बहुत हल्का सा, और आराम से हल्के हाथ से इस तरह सोल्डर करते चलें। कहीं पिनों में शॉर्टिंग हो जाए तो बड़े आराम से उसे साफ कर लें। अब इसको एक बार ऑन करके देख लेता हूँ, फिर इसे फिनिशिंग कर देंगे। तो दोस्तों कार्ड हमारा ऑन हो चुका है। तो इन सबको निकाल के इसकी पहले फिनिशिंग कर देते हैं। ज़्यादा गंदा सा लगे, पेस्ट ज़्यादा लग गई है तो उसे थिनर से साफ़ कर दें, नहीं तो ऐसे ही कॉटन के कपड़े से साफ़ कर सकते हैं। और अब फाइनल चेकिंग, पावर ऑन कर दी गई है और जूम आउट, पैनल की डिस्प्ले आपके सामने आ चुकी है सिक्सटी फाइव। और कैमरा मैं स्टैंड से उतार देता हूँ। तो ये देखिए पैनल की डिस्प्ले और इस पे सिग्नल भी और टीवी पे सिग्नल भी। दोस्तों डाटा ना पहुंचने की वजह से ये आईसी ख़राब। अभी पिछली वीडियो मैंने ट्रिपल एट के लिए सिग्नल आईसी का फॉल्ट निकाला जहां पीएफ बदले थे। और कभी कभी क्या होता है ग्यारह सत्रह से भी ट्रिपल एट आ जाता है। कभी कभी ये वायर डिस्कनेक्ट हो जाती है चलते चलते, जो लगी आती है सप्लाई में ऑलरेडी, वो एल्युमिनियम वायर की वजह से डिस्टर्बेंस आता है और कभी कभी आईसी से भी आ जाता है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी इसके बारे में हमें कमेंट्स ज़रूर करें। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी लेटेस्ट फॉल्ट के साथ। नमस्कार।